Hello, Namaskar, Welcome to Inculicate Learning. Domains of Learning के बारे में हम बात करेंगे कि किस तरीके से जो तीन domains होते हैं learning के और उन domains में जो है particularly किसमें क्या taxonomy दे रखी है और वो जो series है taxonomy में वो हमें कैसे कैसे याद रखने हैं, क्या क्या उसमें चीजें factual हैं, याद रखने लाइग. So this is presented by me, Raveena, अगर आपको videos informative लग रहे हैं, तो like, share और subscribe जो आप Inculicate Learning को कर सकते हैं. Three domains of learning के हम पढ़ते हैं, cognitive domain, affective domain और psychomotor domain. हमें पता है cognitive domain यानि संग्यानात्मक लेवल पे जो चीजे हैं, वो thinking से related होंगी, affective में feeling से related और psychomotor में action based या physical level पे जो चीजे हैं. अब cognitive में याद रखने के हैं कि 6 categories हैं, यानि 6, 1 to 6 जो है वो taxonomy हैं, affective में 5 categories हैं, psychomotor में भी 5 categories, अब ये क्या क्या हैं, अब देखें जो cognitive level पे हैं, वो bloom की taxonomy को बोला जाता है, कि bloom की taxonomy किसके hierarchical order को दिखाती है, cognitive skills को, जो कि teachers को सिखाने में और बच्चों को सीखने में, students इस तरीके से जो है, एक teacher को सिखाना जाहिएं बच्चों को, वो बताते हैं, cognitive domain में 6 categories होंगी, एक किस ने दी थी, Anderson और Crathol ने, अब आपको confuse नहीं होना है, कि यहाँ पर मैंने Anderson और Crathol लिख दिया, और यहाँ bloom taxonomy बोल दिया, तो यह bloom और इनकी साथ जो collaborative work जो हुआ है, इन Anderson और Crathol में, 1956 में bloom taxonomy आई थी, उसके basis में यह 6 points थे, यह 6 levels थे, categories थी, knowledge, comprehension, application, analysis, synthesis और evaluation, 2001 में इसको जो है, revised किया गया, revised भी भोल देते हैं, तो mostly जो है revised वाली आते हैं, लेकिन आपको 1956 वाली पता होनी चाहिए, क्योंकि कोई भरोसा नहीं है, exam में कब कौन सी आ जाए, ठीक information है यह, तो static information तो at least हमारे हाथ में है, कि कोई भी ऐसा question ना जाए, जो बिल्कुल basic information के इसाब से जो है, रह जाए हमारा, और पूछा क्या जाता है, इनको arrange करना, आपको यह दिया, फिर यह पूछ ले जाएगा, कि इन में से कौन सी जो है, वो bloom taxonomy में नहीं है, कौन सा step, त इस तरीके से पूछे जाते हैं, तो आपको यह नाम अगर याद होंगे series में, तो आपका जो आदर से जादा काम है, वो done है, फिर आप question देखके solve कर सकते हैं, paper में, तो यह 2001 की according रहेगा, remembering, understanding, applying, analyzing, evaluating and creating, assessment tools, जो है cognitive domain of learning में, वो objective test या essay test जो है, इस तरीके के test को use किया जाता ह अफेक्टिव domain of learning के अगर हम बात करें, तो किस पर target करते हैं, awareness और growth किसकी, attitudes, emotions and feelings की, जो अभी मैंने वताया था आपको, so effective domain में five categories हैं, यह भी क्राथ होल ने दी है, receiving, responding, valuing, organization and characterization, so यह पांचो नाम series में आपको याद होने चाहिए, assessment tools क्या रहेंगे effective domain में, self report, rating scale, semantic differential scale, जि two जो है वो extreme है, चाहिए वो एक two positive में extreme होगा, एक negative में extreme होगा, और zero जो है वो neutral है, ऐसे ही thurston scale, likert scale जिसमें strongly agree, agree, undecided, disagree और strongly disagree, जो यह scale जो है, आपने कई बार questions में भी देखा होगा, यह CTAT में भी या mostly TAT में जो है, यह UGC में यह question आते हैं कि आप इस statement से किस तरीके से agree क इसे ही checklist जो है वो भी assessment tool में रहेगा, psychomotor domain की अगर बात करें तो यह किस पे focus करेगा, कि major तोर पे कैसे development या change हो रहा है behavior या skills में, so यह action based होगी कि आप क्या कर रहे हैं, छीक है, आपने जो चीज सीखिया या देखिया उसको आप कैसे कर रहे हैं, तो five categories होंगी, रह डेव इमिटेट, इमिटेट करके जैसे बच्चपन में बच्चा सीखता है वहाँ से शुरू होता है, इमिटेट, मैनिपुलेट, प्रसीजन, आर्टिकुलेशन और नेच्रिलाइजिशन, तो यह पांचों की पांचों स्टेप्स आपको याद होने चाहिए, यानि कि आपको इस कौन सी है, या लोवेस्ट मोड पे कौन सी है, तो वो आपको पता होने चाहिए, कि सबसे नीचे से कौन सी है, इमिटेट से शुरू के नेच्रिलाइजेशन तक है, कई बार पूछ ले जाते हैं, कि तीनों की एक क्वेशन, मैंने शाहिद ऐसा भी देखा था, कि तीनों जो तो यह चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेंगी, इसलिए हैं यह, ठीक है, इसमें जो assessment tools रहेंगी, observational tools हो सकते हैं, जैसे checklist, ratings के लिया, anecdotal records या critical incident की जो technique है, वो, so यह जो है, यह क्या है, आपको यह नाम याद रखनी है, this was all about today, thank you so much for watching.